वो डाक्टर नहीं है, राय साब है, वो मुसल्मान के हिंदु कैसे घर आगे, समस्या का हल कैसे वसीम कैसे हल निकलेगा, यहां के बच्चियों के भी शादी होने में दिक्कत परिशान है, बहुत दिक्कत है, वो राय साब है, अदो बेटी को नचा कर लेकर कभी टेम्पू से बोल लें, तवाइफों के घर में आकर, कानपूर गया है, वहां से भी साधी कड़ गया, इतना गंदगी नहीं कोई आता है, बसका का नाम सुनके कड़ जाती है, वो राय साब है, राय साब नहीं है, वो कलंक है, इस देश के लिए, इस गाउं के लिए, बंबाई से आकर ब बंबाई रहता है, बंबाई से आकर बसका में आ रहा है, अच्छा इंसन गजवेट काईगा बसका में? गंदा का मतता आता, आना चाहिए हाँ पे, नहीं आना चाहिए, उसको सरम से डूपकर मर जाना चाहिए, उनके भाई दो दो हैं, दो दो भाई हैं, हमारे भी तीन भाई हैं, हम उसी लाइन से, आज हमारा मात दस पंद्रवरिश से बट गई, पंद्रवरिश से बटा दिया हमें बुरा लग गया एक समाध में अदमी पुछ दे को किस गाउं के हो तब आप क्या करके अपने जिन्दगी को मुबाइल काम करते हैं उसी मुबाइल से हमें अच्छा नहीं लगा अपनी एक बौहन का साधी लगाने गया हमारे गाउं का नाम से भग गया तुसके बाद हम साधी कर लेंगे लाबास से लगा वहां से वहां से बीकड़ गया कानपूर इतना गंदगी हैं बसका का नाम सुनके कर जाती है नहीं उन लोग का ये भावना है कि हो सकता है कि हमारी बेटी जाये वहाँ पर इसका जन्म हो इसकी बच्ची पैदा हो तो यह भी नचा सकता है इसलिए हम नहीं वहाँ साधी करेंगे जैसे भी यहाँ हो रहा है मा नाच गई उसका बेटी नाच गई उसके भी बेटी नाच गई उसके भी बेटी नाच जा रही है इसके वो लोग यह लोग सोच रहे हैं बाहरी लोग जो साधी करने वाले हैं वो लोग सोच रहे हैं कि वहां साधी परमपरा चल ला है साधी करेंगे तो हमारी बच्ची का लड़की की साधी करके वहां से तिलाक मिलाक दिलवा के लड़कियों को भी नचा दे रही है पुरूप है आपके सामने पुरूप लगाती है तो पहले यह सिद्ध करें कभी दो लाग कभी चार लाग कभी छे लाग तो कभी कितना हूँ वह जितना भी बोले कमी नहीं है और यह भी कहती है कि 20 साल से हमसे रंगदारी मांगा जा तो यह तो परधान साथ साल से हुआ आगे 13 साल पहले कौन था जो रंगदारी इन लोगों से ले रहा है तो यह लोग तो हम लोग को आरोप लगाई रही है हम यह एक हमारे गाव में एक राय साब रहते हैं जो रेउतीपुर के हैं उनका उमर होता होगा सतर बरीश वो बोलने हम डाक्टर हैं भाइस गणुरु का आदमी का वो डाक्टर नहीं है राय साब है वो मुसल्मान के हिंदु कैसे घर आगे पचास बरिश से क्या कर रहे हैं वो जाकर एलेक्तानीका दुकान खोले हैं वह राय साब है अ दो बैटी को नचकर लेकि तेम्पू से जाते हैं कभी मोरसाइकल बेट कर लेकर जाते कर दले कर जाते बोले हम डाक्टर हैं ऑनको उनको को सरम आनी चाहिए एक राय साब होकर आप बंदगी मेरा ओर हो एं पूरे लड़किया और दो लड़के वो ही नाचती है जो चार साथी के लिए बूल लहीं है कैसी साबूत क्या हमारी साधी हुई हमारा निकाह कर आए गया तब हमारा बच्चा पैदा हुआ है अभी आपके सामने प्रूप दिया ना लड़का कि मैं एक तवाइब का लड़का हूं मेरे उपर सर्म के मारे मैं पानी पानी हो गया तो मैं अपने मा को पंदर बर्स पहले बठा दिया हम दो तीन भाई हट्टे कटे हैं अपने मा का जिवका चलाते हैं में च्धूरी मैनत करकर और मोबाइश का है रिपेरिंगं करके말श करकर उनके भाई नहीं कर सकते हैं इनके दादा दादी नहीं कर सकते हैं ले ऐजयुएत था किया है आप भी होँगे आप नहीं सोचेकर तो गंदा काम हो आप नहीं जा रहे हैं तो बोलने हैं मुंबई से पढ़ कर रहा है अरे पढ़े ली क्या अच्छे इंसान सामने नहीं आते हैं वह गंदा का में करने देते हैं कि मीडिया के सामने हमोग बनदों जाएगा उनसे फ्रसा भी नहीं चलेगा हम तो मजदूरी कर लेंगे पॉछए ही कि अभी में निज्दूर करने के लिए कर लेंगे हुए हुब लेבה करने के लिए के लड़क वह भाप का सब्सक्राइब बताएंगे माम कान माज पास पास बाइंगे सोने के लिए नहीं कभी नहीं जाएगा इस अपास अभी अमा धारकट दिखा दिए तो उमारा बापका नम दूसरा है तो अब तो अब को लड़के बहुत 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 बात बोलने हैं ज़्क देए अभी तो अब सब्सक्राइब दो अब धरकश नहीं मिल ला है वह तो बोलने साबूत मिल गया है अरे साबूत आपको पस मिल गया है तो आप दिखा दीजिए पुरूप दिखा दीजिए जो भी मीडिया जा रहा है उसमें पुरूप मांगिए किसे लड़ाई झ्हारा करेंगे किसी से नहीं करते हैं क्या मतलब है उनके जितने भाई वह हैं सब वहर पे मिलेंगे कोई कम ही दीऊ क्या पेंवचियों को दो पे만की नहीं है कोई कारें पूचिया उनसे उनसे जाकर यहна पूचिये तो आपके त्क हमें अच्छा काम एक है बुरा ठीफ लगा उसको बंद कर लिए अच्छा करने इह कि अगते हैं किसी के लो नाम भी बता ते हैं कि उतारीफ हमारे करते हैं तौक गंदगी मेरा करा नहीं चेक्म कर दिए पूचा पूचा बगल में एक लड़की जा थी हमारी गाउं के तवाय सुनिए हम बता रहें डिटेल बस स्टेंड पे हमारी बगल की लड़की थी जीन्स पहें नी थी टीसट पहें नी थी तो एक आदमी बहुत बड़ आदमी था इसी लोकली का अरी कोंट अंडिवा ही यह इतना दूर लगा अफसोचा उट्या रुष्टा में हम बैल तो हम बने क्या है मजबूर यह मजबूर यृभ सोच हम क्या पड़ता सौन झातना पर पड़ता रहें जो हम gefशुला है अथ दिल्क होता होता में ह definition ऐसे लो जैशन से start आभी अभी टेमपू है तो पुछेंगे लिए पर लीजी अपना उसे बर्ड जाईए उन लोग तो आते ही नहीं हम यह कुछ ना चाहते हैं आप बहुत बोले डिवाइट करेंगे हम उनके सामने आना चाहते हैं दम सामने आईए आप कितने हैं कितने के बच्ची हैं मरें भी हैं और यह गाओं आजकल चर्चा में हैं और यहां पर जो नाच मुझरा नृत की बात हो रही थी गाओं के लोगों का आरूप है कि उससे बढ़ करके आगे बाद चली गई है और बहुत पहले से वैश्या बृती हो रही है वसीम जैसे हुआ हैं जो सीना ठोक करके कहते हैं कि हां हमारे घर के लोगों ने ऐसा किया था लेकिन जब हमें हमारी गैरत ने हमको जगजोरा तो हम सभी कामों को हमने अपने घरवालों से बंद करवा करके अब इजदत और महनत से अपनी जिंदगी बसर करते हैं और महनत करते हैं और उस महनत से जो भी कुछ हमें हासिल हो कि इनके दर्वाजों को नौक करते हैं और कहते हैं कि फला कहां पे रहता है फला कहां पे रहती है तो इस तरह के चीजें गाउं में होती हैं जिससे इनको दिक्कत होती है एक सज्जन से हम बात करें तो उन्होंने कहा कि जब हम कभी बाहर होते हैं तो जब हमारे घर की के दर्वाजा कोलती हैं और उनसे जब इस तरह के घटिया जवाब pregnancy करते हैं तो जिप हम शाम को होती है तु वह हमारे Sket शिकायद करती हैं कि हारे कि हमारे हैं ईय हम किस मौहले मजबूत पक्ष ये है मजबूत पहलो ये है कि इनका कहना है कि ये गाउं इतना बदनाम हो चुका है कि जब हम कभी अपनी बहनों की शादी के लिए बाहर के जिलों में जाते हैं बाहर के पदेशों में जाते हैं तो नाम सुनते ही शादी के लिए कोई तैयार नहीं होता और अगर लड़कों की शादी की बात होती है तो बाहर के लोग अपनी बच्चीयों की शादी इसलिए नहीं करते क्योंकि उनको डर रहता है कि मेरी बच्ची से पैदा होने वाली जो बच्ची होगी 10-12 साल-15 साल के बाद उसको भी हार्मोनल इंजेक्शन और इंजेक्ट करके उ इस देह बेपार के धंदे में धकेल दिया जाएगा तो इस वज़े से भी ये लोग इन लोगों के गाउं में बाहर की लोग भी शादी करने से कत्राते हैं तो ये गाउं के लिए बड़ी समस्या है शासन प्रशासन को इस पर बैठ करके गाउं के लोगों के साथ गाउं के समस्याओं को आप तक पहुचाएंगे क्योंकि हमारा यह मानना है कि हमारे इन्हीं प्रयासों से एक नएक दिन ज़रूर बदलेगा भारत जहें